कितनी मसीने बेचे हैं आप 5,000 से जादा सर और कितने प्रकार की मसीने आप बनाते हैं एक गुलगपा बनाने का मशीन है इसमें गुलगपा पानी पूरी रोटी सारा चीज आपको इसी मशीन से बन जाएगा अगर वो बंदा 10-15,000 रुपया लगा करके छोटा सा मशीन अगर 5,000 लोगों को रोजगार देने वाले रंजीत भाई हमारे साथ हैं ये बिहार में 5,000 मसीन लगा कर 5,000 लोगों को रोजगार दे चुके हैं उनके गोडाउन में हूँ और यहां पर आपको डेर सोफ से ज़्यादा मसीने मिल जाएगी फूड वाली मसीने मिलेंगी जो चिप अब जैसे बड़े बड़े ब्रांड अपने ब्रांड का परमोट्सन करते हैं और बड़ा-बड़ा कंपनी जो चिप्स और कुरकुरा बनाता हूं ऐसे कुरकुरा बनाकर आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं रंजीत भाई अभी तक कितने लोगों को रोजगार दे च लगवाग पांच हजार से उपर लोगों को रोजगार दे चुबाएं कितने प्रकार की मसीने आप बनाते हैं बहुत सारी मसीने जैसे लगू द्योग से रिलेटेड जो भी अपना छोटा बेपार कोई भी जो विरोजगार साथी होंगे जो आपके वीडियो को देखते होंग कि यार आखीर हम रोजगार कैसे करें बहुत सारे लोग को मन में ख्याल आता होगा कि हम तो बिरोजगार पर लिक करकर विरोजगार बैठे हैं लेगि बहुत सारे लोगों को ए नहीं पता होता है कि मातर 10,000, 15,000 इपिया इंवेस्ट करके जो आदमी अपना 10,000, 15,000 में एक मोबाइल खरीद करके कुछ टाइम पास करता है अगर वो बंदा दस पंदरह हजार रप्या लगा करके छोटा सा मशीन अगर हमसे खरीद लेते हैं तो एक रोजगार यूभक कहलाएंगे मतलब बिरोजगार नहीं कहलाएंगे जब बच्छे फोटे हैं तो मम्मी उनको कुरकुरा देती हैं और कहते हैं बेटा चुप हो जबयाऑ और कुरकुरा बनाने की मसीन जो है इनके पास है décidé कुछ भी दाल आपको छंटनी करना है जैसे अरहर का ने एक घर का लाई पीन मशूर का चॉब देयेक्ट इसमें चना डा ऊपपा का कोई रोजगार करना चाहए तो कौन-कौन सीमसीं जदान काई? बनाने की मशीन मात्र 24,000 उपय से 24,000 से स्टार्ट है सर। जैसे कहा जाता था कि बेटा चुप हो जाओ गबर आ जाएगा। वैसे अब मम्मी लोग कहते हैं बेटा चुप हो जाओ कुरकूरे लेकर आ गए और कुरकूरा बनाने की मशीन यहां मिल जाएगी। बहुत सस्ता द इसकी मशीन सिर्फ 24,000,000 में उन बिरोजगार भाईयों के लिए हम लोगों ने बनाया है जो बहुत जादा बिरोजगार है इधर उधर बिरोजगार की तलास में भटकते रहते हैं ऐसे इसमें मशीन हमारे पास बड़ी मशीन भी है जो महंगी मशीन आती है तो महंगी मशीन सब कोई नहीं खरीच सकता है क्योंकि उसके लिए फिर 7-8 लाक रुपे 10 लाक रुपे का प्लांट लगता है तो हमारे पास छोटा प्लांट है छोटा से लेकर के बड़ा प्लांट है अगर आप कोई छोटा इंवेस्टमेंट करना च मशीन है यह मशीन जो भी देख रहे है गुलगपा वनाने इसमें गुलगपा पानी पूरी रोटी सारा चीज आपको इसी मशीन से बन जाएगा सिर्फ इसमें जो रूला और डाई होता है चेंज करना कितने की है यह मसीन मात्र 55,000 रुपे मिल जाएगा 55,000 में आदमी पान प्रकार की मसीने जो है फूड मैट्रियल की मसीने आसानी से मिल जाएगी यह किस प्रकार की मसीने रंजित भाई यह मसीन से सारे ब्रेड बीस्कीट रस्क पापे कोई भी आइटम अगर आपको बनाना है और बना करके अपना ब्रांड बना करके मार्केट में सेल करना है तो स्टार्टिंग प्राइस है जो सरमात्र 30,000 रुपय से हो जाता है 30,000 रुपय में 30,000 में आप अपना बेकरी शुरू कर सकते हैं बेकरी पीजा बर्गर कोई भी आइटम बना करके मार्केट में आप सेल कर सकते हैं वो बड़ा वाला मसीन जो आता था खुब बड़ा घर में ल मुंको रोजगार देना पून को रोजगार देने के लिए हम लोगों ने छोटी छोटी मतीन बनाई होती है यह निकार अब यह बना कर बिहार के लोगों को रोजगार में आ र59-CI seulement बनाने की मजिन वह कितने वासी होती है इस में 사रे साइज के आप मतलब 0.5 mm से लेकर 1.5 mm तक की मोटा पतला जो चौमिल मार्केट में मिलता है सारे डाई चेंज करके आप मार्केट में सप्लाई कर सकते हैं यह बताई यह मसीने जो हैं चलेंगी काईसे यह चलेगी सर मोटर से बिजली से जैसे सिंगल फेस से चल जाएगी घर की बिजली से चलेगी आपको कोई भी एक्स्ट्रा बिजली कनेक्शन लेने की जरूरत नहीं है अगर चोटी मशीन जो भी चोटी मशीने हमसे खरीद रहे ह तो उसको आपको बिजली से मतलब अलग से कनेक्शन लेने का जरूरत नहीं है आपको घर के सिंगल फेस से कनेक्शन से चल जाए लेकिन अगर वो हमसे मशीन खरीदते हैं तो उनको हम गारांटी लेते हैं कि कम से कम कमाएंगे तो 30 से 35 जार रुपया महीना असानी से कमाएं करेंगे तो उनको और बड़ा पैसा आएगा उनको पैसा और लोगों को रोजगार भी मिलेगा लोकल में रोजगार मिले एक और मसीन दिखाते है क्योंकि मैंने सुरू में आप से चर्चा किया हुआ था कि कुरकुरा जिसको गाउं का एक छोटा बच्चा जो है वो भी खा मत्रों सब डाले मसाला अलग से डलता है तो लेवार पुदीना फ्लेवर जो भी है उसका डालने का अलग मसीन यह मशीन है यहां पर रखा हुआ अचा यह भी घर के बिजली से चलेगी सिंगल फेस्से अच्छा यह इसका प्रोड़क्शन केतना है इसका घंटे का लगवक भीच से पचीस किलो प्रति घंटा रट निवीज को रिकेगा ये लगवग दस रॉपया का पैकेट लेते हैं उसको में मुश्किल से दस गराम नव गराम रहता है और यह जो पाइज सकते हैं और पांच युपाया जो में बैटेरियल लगता आया तो मक्का कैसे 35-40 रुपय मार्केट में आपको 1 kg मिल जाएगा, तो पैसी चालीस रुपय का 1 kg आईटम अगर बनाते हैं तो आप उसको लगवक 100 पैकेट बनेगा, तो 100 पैकेट में आप समझ सकते हैं कि कितना का प्रफित होगा, अगर 10 रुपय मार्केट में भीखता हैं तो सो गुने दासो एक हजार रुपया का माल हो अचा रंजे भाई इसमें कुछ गैरेंटी वेरेंटी भी देते क्योंकि यह आपकी खुद की मैनिफ्रेक्ट्रिंग है आप बड़े-बड़े ब्रांड से टाटा बिरला डानी अम्बानी का ब्रांड को लगाते नहीं है तो यह आ उनको हम एक साल का सर्विस वरंटी देते हैं और एक साल के बाद पांच साल तक फ्री सर्विस देंगे जो टेकनीशियन का कोई चार्ज नहीं लाएगा पटना में यह फैक्टरी है और पटना से विहार के अंतिसो जिलों में और विहार के बाहर भी आपको जो है इनकी मसीन की चर्चा मिल जाएगी और इनके मसीनों की सप्लाई आपको मिल जाएगी अगर आप अपना धंदा करने की चुक है और अगर आप चाहते हैं कि मैं सोयम का रोजगार उत्पन करूं मैं भी फूड बना कर जो है उसे बेचूं मैं चाउमीन ठेला पर नहीं बलकि हर एक ठेल कर अपना रोजगार उत्पन कर सकते हैं अगर आप फूड की बात करें तो फूड की मसीनों के बारे में हम चर्चा करेंगे तो साई से और लंबा समय लगेगा और विसेश कर अगर आपको जानकारी लेना है तो हम नंबर दे देते हैं रंजीद वाई का आप इनसे संपर कर सकते हैं अगर आपको आखो देखा हाल जानना है और इनके पास बिजिट करना तो आप इनके एड्रेस भी आकर जो है आप बिजिट करके मसीनों को ले सकते हैं बस इतना समझें कि 10,000 से मसीने सुरू है हाँ 10,000 से मसीने से नहीं हमारे आप फूड आइटम मातर 4500 रुपे स अब ने समय के चीनी के साथ बनती है इसको भी आप लेकर तयार कर सकते हैं पर भी मसीन लेकर बिहार के लोग को आगे बढ़ाना और बिहार के लोग जब अगए बढ़ें के दुझें बढ़ेंगे इस वीडियो दिखने के लिए तमाम एग्पना एकक बाबर बहुत भादा झाल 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 झाल